सभी किसान भाई को मेरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे BSF कंपनी के वेस्टिकोर इंसेक्टिसाइड यानी कीटनाशक के बारे में। साथ ही जानेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है, इसका उपयोग हम कौन कौन सी फसलों पर कर सकते हैं, ये कौन कौन से कीटों एवं इल्लियों को नियंत्रण करता है, इसके डोज के बारे में, यानी एक एकड़ में हमें कितना एमएल तक खर्च करना है एवं इसके प्राइस के बारे में। साथ ही जानेंगे इसके रिजल्ट टाइम के बारे में, यानी फसलों पर इसका असर कितने दिनों तक रहता है, एवं और भी जानेंगे महत्वपूर्ण जानकारियाँ। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी ये कार्य कैसे करता है। तो वेस्टिकोर एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड है। यह एक साथ कई प्रकार के इंसेक्ट एवं इल्लियों को मारता है। यह इंसेक्ट पर लंबे समय तक नियंत्रण बनाए रखता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसके टेक्निकल कंटेंट के बारे में। तो इसमें क्लोरेंट्रानिलिप्रोल 18.5% जो कि एससी फार्मुलेशन में आता है, एससी यानी सस्पेंशन कंसंट्रेट। यह टेक्निकल हमें धानुका कंपनी के कवर इंसेक्टिसाइड, एफएमसी कंपनी के कोराजन इंसेक्टिसाइड, पीआई कंपनी के कास्को इंसेक्टिसाइड में भी देखने को मिलेगा। इसके बाद हम बात करेंगे इसका उपयोग हम कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं। तो इसका उपयोग हम मुख्य रूप से चना, मूंग, उड़द, गन्ना, सोयाबीन, अरहर, कपास, टमाटर एवं सभी तरह की सब्जी वर्गीय फसलों पर हम इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर इंसेक्ट कंट्रोल की बात करी जाए तो यह सभी तरह की इल्लियों पर कंट्रोल करता है, जैसे सेमी लूपर, तंबाकू इल्ली, हरी इल्ली, तना छेदक, फल छेदक, अमेरिकन इल्ली। यह सिर्फ इल्लियों पर ही कंट्रोल करता है। इसके बाद हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। तो 60 एम एल प्रति एकड़ तक इसका छिड़काव होना चाहिए एवं 15 लीटर पानी में 6 एम एल मिक्स करके हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अगर इसके प्राइस की बात अगर करी जाए तो 60 एम एल का पैक नौ सौ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल रहता है। थोड़ा बहुत प्राइस लोकेशन के अनुसार ऊपर नीचे देखने को मिल सकता है। किसान भाई, अगर आपको वेस्टिकोर इंसेक्टिसाइड के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।